क्वेश्चन नंबर वन है, चंदेरी के युद्ध के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? चंदेरी का जो युद्ध है 1528 में बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था। इस युद्ध में बाबर ने मेदिनी राय को हराया था। दोनों के दोनों सही हैं या इनमें से कोई भी सही नहीं है, बताइए। चंदेरी का युद्ध 1528 में हुआ था, करेक्ट है। बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था, ये भी करेक्ट है। इसमें बाबर जीता था, मेदिनी राय हारा था, ये भी करेक्ट है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों के दोनों सही हैं। देखिए बाबर के जितने भी युद्ध हैं उनकी ट्रिक है, 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया, 30 में मर गया। 26 में पानी पिया का क्या मतलब है? 26 में पानी पिया, पानीपत का पहला युद्ध। 27 में खाना खाया का क्या मतलब है? खानवा का युद्ध। 28 में चल दिया का क्या मतलब है? 28 में चल दिया चंदेरी का युद्ध। 28 में चल दिया चंदेरी का युद्ध। 29 में घर गया मतलब घाघरा का युद्ध। 30 में मर गया मतलब बाबर की मृत्यु। अब इनके सामने 15 लगा दीजिए, 1526, 1527, 1528, 1529 और 1530 में हो जाती है बाबर की मृत्यु। क्वेश्चन नंबर टू है, तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा का युद्ध में किस साम्राज्य का पतन हो गया था? किस साम्राज्य का पतन हो गया था तालीकोटा के युद्ध में? विजयनगर साम्राज्य का। किस साम्राज्य का पतन हो गया था? विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया था तालीकोटा के युद्ध में। और कब हुआ था ये? पंद्रह सौ पैंसठ में। पंद्रह सौ पैंसठ में। देखिए विजयनगर का राजवंश उनके कार्यकाल में भव्यता के शिखर पर पहुंच गया। विजयनगर साम्राज्य का पतन पंद्रह सौ उनतीस में कृष्णदेव राय की मृत्यु के साथ ही शुरू हो गया। यह साम्राज्य पंद्रह सौ पैंसठ में पूरी तरह समाप्त हो गया, जब आदिल शाही, निजाम शाही, कुतुब शाही और वरीद शाही के संयुक्त प्रयासों द्वारा तालीकोटा में राम राय को पराजित किया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, 1902 का फ्रेजर आयोग किस सुधार के लिए लाया गया था? किस सुधार के लिए लाया गया था 1902 का फ्रेजर आयोग? देखिए ये लाया गया था पुलिस की कार्य पद्धति पर विचार एवं सुधार के लिए। पुलिस की कार्य पद्धति पर विचार एवं सुधार के लिए लाया गया था 1902 का फ्रेजर आयोग। तो 1902 का फ्रेजर आयोग लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में पुलिस की कार्य पद्धति पर सुधार हेतु लाया गया। फ्रेजर आयोग के जो अध्यक्ष थे वो फ्रेजर थे और गवर्नर जनरल उस समय कौन था? कर्जन का शासनकाल था। 1902 में तो ये है, तीन साल में इसने बंगाल का विभाजन कर दिया, मतलब 1905 में। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग या कौन सी समिति अपने उद्देश्य के साथ सुमेलित नहीं है? इनाम आयोग भूमि संबंधी विवेचना, हंटर आयोग शिक्षा का विकास, हर्शेल समिति टकसाल संबंधी सुझाव, बटलर समिति श्रमिकों की स्थिति पर विचार। इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे, बताइए कौन सा इसमें गलत है एक। देखिए जो इनाम आयोग था वो भूमि संबंधी विवेचना के लिए बनाया गया था, करेक्ट है। हंटर कमीशन, हंटर आयोग तो पता ही है आपको, शिक्षा के विकास के लिए। हर्शेल समिति जो थी वो टकसाल संबंधी सुझाव देने के लिए बनाई गई। और जो बटलर कमेटी थी 1927 की बटलर कमेटी क्या थी? श्रमिकों की स्थिति पर विचार करने के लिए नहीं थी, ये थी देसी रियासतों, देसी रियासतों और अंग्रेजी साम्राज्य के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए।
तो देखिए, जो बटलर कमेटी थी 1927 की बटलर कमेटी देसी रियासतों में अंग्रेजी सरकार के संबंधों पर विचार करने के लिए थी। बाकी जो हर्षल समिति हर्षल समिति थी वो टकसाल संबंधी सुझाव के लिए कब? अठारह सौ तिरानवे में। हंटर कमीशन कब आया? शिक्षा के विकास के लिए अठारह सौ बयासी में। इनाम कमीशन कब आया? भूमि संबंधी विवेचना के लिए अठारह सौ बावन में। अगर इनको कालानुक्रम सजाना हो तो ये इसी क्रम में कालानुक्रम सजे हैं। सबसे पहले इनाम आयोग, उसके बाद हंटर आयोग, उसके बाद हर्षल समिति, फिर बटलर समिति उन्नीस सौ सत्ताईस की। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बंगाली समाचार पत्र का संस्थापक कौन था? बंगाली समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? द्वारका नाथ टैगोर नहीं है, बंकिम चंद्र चटर्जी नहीं है, शिशिर कुमार घोष नहीं है, ये थे गिरीश चंद्र घोष। कौन थे? गिरीश चंद्र घोष। देखिए, बंगाली समाचार पत्र के संस्थापक गिरीश चंद्र घोष थे। यह समाचार पत्र कोलकाता से प्रकाशित होता था। इसकी शुरुआत हुई थी 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कण्व वंश का संस्थापक कौन था? कण्व वंश का संस्थापक कौन था? देखिए, कुजुल कडफिसिस तो हो नहीं सकता। कुजुल कडफिसिस कुषाण वंश का संस्थापक था। कुजुल कडफिसिस कुषाण वंश का संस्थापक था, तो वसुदेव था। वसुदेव था कण्व वंश का संस्थापक। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसने पारित किया? हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसने पारित किया? लॉर्ड कैनिंग ने। किसने पारित किया? लॉर्ड कैनिंग ने। कब किया? 1856 में, अठारह सौ छप्पन में, विधवा विवाह की अनुमति के लिए। और ये बाकी जो गवर्नर जनरल हैं या वायसराय, इन्होंने भी तो कुछ किया होगा ना। तो देखिए, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में तो लॉर्ड कैनिंग ने कर दिया। शिशु वध पर प्रतिबंध किसने लगाया? लॉर्ड वेलेजली ने। कब? सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच के बीच। दास प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया? लॉर्ड एलेनबरो ने। कब? अठारह सौ तैंतालीस में। शारदा एक्ट अधिनियम कब बना? अठारह सौ अस्सी में। किसने? लॉर्ड इरविन ने। क्वेश्चन नंबर एट है, इनमें से किस अधिनियम या एक्ट में विवाह के लिए लड़की की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष तथा लड़के की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष निर्धारित कर दी गई? किसमें किया गया था ऐसा? नेटिव मैरिज एक्ट में या शारदा अधिनियम में या एज ऑफ कंसेंट एक्ट में या हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम में? देखिए, ऐसा किया गया था शारदा अधिनियम में। शारदा अधिनियम में चौदह वर्ष लड़की की आयु और लड़के की आयु अठारह वर्ष कर दी गई। तो 1930 के शारदा अधिनियम में विवाह के लिए लड़की की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष और लड़के की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष निर्धारित कर दी गई। यह एक्ट या अधिनियम 1930 में इरविन के द्वारा लाया गया, लॉर्ड इरविन। इटालियन गद्य का जनक किसे माना जाता है? इटालियन गद्य का जनक किसको माना जाता है? अमीर खुसरो तो हो नहीं सकता। बोकेसियो को। किसको माना जाता है? इटालियन गद्य का जनक बोकेसियो को। बोकेसियो कौन है? कहानीकार। तो इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकेसियो को माना जाता है। बोकेसियो की प्रसिद्ध पुस्तक है, क्या है? बोकेसियो की जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो है डिकोमेरॉन। क्या है? डिकोमेरॉन। बोकेसियो की प्रसिद्ध पुस्तक है डिकोमेरॉन।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इटली के एकीकरण के संदर्भ में सत्य है। इटली के एकीकरण के संदर्भ में सत्य है। इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मेजनी को माना जाता है। इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया था। इटली के एकीकरण की तलवार गैरीबाल्डी को कहा जाता है। ये सभी के सभी जो कथन हैं वो करेक्ट हैं बिल्कुल, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। बारहवां प्रश्न है, यूरोप का मरीज किसको कहा जाता था? किसको कहा जाता था यूरोप का मरीज? तुर्की को या इटली को, जर्मनी को या पोलैंड को? तो ना तो जर्मनी है, ना ही पोलैंड है, ना इटली है। तुर्की को कहा जाता था यूरोप का मरीज। देखिए, तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता था। आधुनिक तुर्की का निर्माता मुस्तफ़ा कमाल पाशा को माना जाता है और इसे तुर्की का पिता के उपनाम से भी जाना जाता है। किसे? मुस्तफ़ा कमाल पाशा को। और 23 अक्टूबर 1930 को तुर्की गणतंत्र की घोषणा हुई थी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इनमें से कौन सा सिद्धांत ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंध रखता है या रखते हैं? बिग बैंग थ्योरी, स्थिर अवस्था संकल्पना, स्फीति सिद्धांत और दोलन सिद्धांत। देखिए ये तो है ही है, सभी को पता होगा। स्थिर अवस्था संकल्पना भी है, दोलन सिद्धांत भी है और स्फीति सिद्धांत भी है। तो इसका आंसर हो जाएगा D, one two three four. ये सभी के सभी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित संबंधित सिद्धांत हैं। देखिए ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में महाविस्फोट सिद्धांत सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है। इसका प्रतिपादन बेल्जियम के खगोलज्ञ बेल्जियम के खगोलज्ञ एवं पादरी एव जॉर्ज एव जॉर्ज लेमेंतेतर ने किया था। बाद में रॉबर्ट वेगनर ने इस सिद्धांत की व्याख्या की। और बाकी के सभी जो हैं वो भी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शुक्र ग्रह के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यह पृथ्वी का निकटतम ग्रह है तो है। यह शाम में पश्चिम दिशा में तथा सवेरे में पूरब दिशा में आकाश में दिखाई पड़ता है, ऐसा है क्या? करेक्ट है। इसे पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है, ये भी करेक्ट है। इसके पास कोई उपग्रह नहीं है, ये भी करेक्ट है। तो सभी के सभी सत्य हैं। इसका आंसर हो जाएगा D, one two three four. Question number fifteen है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह मल्टी डायमेंशनल प्रश्न है। बांग्लादेश, भारत, बांग्लादेश, ओमान से होकर कर्क रेखा गुजरती है। उल्काएं प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में दिखाई देती हैं जो आकाश में क्षण भर के लिए दमकती हैं और लुप्त हो जाती हैं। मकर रेखा बोत्सवाना और नामीबिया से होकर नहीं गुजरती है। मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया को दो भागों में बांटती है। बताइए इसमें कुछ गलत लग रहा है और बाकी कुछ ठीक ठाक ही लग रहा है, कौन सा इसमें गलत है? उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? देखिए भारत, बांग्लादेश और ओमान से होकर गुजरती है कर्क रेखा, ये तो करेक्ट है। उल्काएं जो होती हैं वो प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में दिखाई देती हैं जो आकाश में क्षण भर के लिए दमकती हैं और लुप्त हो जाती हैं। मकर रेखा बोत्सवाना और नामीबिया से होकर गुजरती है, गलत है ये स्टेटमेंट। मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया को दो भागों में बांटती है, करेक्ट है। तो वन टू फोर करेक्ट है। यहाँ है क्या one two four? Option number B. Question number sixteen है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य सागर तक नहीं फैला है? नहीं फैला है का मतलब क्या है? तटीय सीमा नहीं बनाता है भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी। तो सीरिया, ट्यूनीशिया, जॉर्डन, इजराइल, बताइए इनमें से कौन सा नहीं है?
इनमें से कौन सा नहीं है? देखिए सीरिया भी फैला है, इसराइल भी फैला है, जॉर्डन नहीं है, ट्यूनीशिया नहीं है, ये दोनों नहीं है। तो इसमें से दो गलत हो गए। अब इस प्रश्न का क्या होगा? सभी को एक अंक मिल दी, एक अंक दे दिया जाएगा आयोग के द्वारा। इस प्रश्न को फिर से देखते हैं। पश्चिमी एशिया का कौन सा देश भूमध्य सागर तक नहीं फैला है, मतलब मेडिटेरियन सी के साथ सीमा नहीं बनाता है? सीरिया फैला है, इजराइल फैला है, लेबनान फैला है, जॉर्डन नहीं फैला है। अब इसका उत्तर सही है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसमें देखते हैं, चलिए देखिए इंपॉर्टेंट है भूमध्य सागर और उसमें भी पश्चिमी एशिया के देश कौन कौन से हैं। यह है मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर, और तो बहुत सारे लगे हैं, अफ्रीका भी लगा, ऊपर से यूरोप लगा है, लेकिन अधिकतर प्रश्न स्टेट पीसीएस में यहाँ से करता है या यूपीएससी सिविल सेवा में। तो देखिए यह है मेडिटेरियन सी, तो ये रहा देखिए तुर्की, तो तुर्की है, और क्या है लेबनान है, और क्या है इसराइल है और सीरिया है। जॉर्डन बहुत नीचे है तो जॉर्डन नहीं है। तो कौन कौन से होगा इसमें? सीरिया है, इसराइल है, लेबनान है, जॉर्डन नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Question number seventeen है, काला सागर और भूमध्य सागर को कौन सा देश अलग करता है? ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी को कौन सा देश अलग करता है? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न, कौन अलग करता है इनमें? देखिए कजाकिस्तान तो कहाँ है, ये तो हो नहीं सकता, पोलैंड भी ऊपर है। इसका उत्तर हो जाएगा तुर्की। जो तुर्की है, जो टर्की है, वो ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी को अलग करते हैं। इसमें शायद दिख जाए आपको, दिखेगा क्या इसमें मेडिटेरियन सी ब्लैक सी, ये देखिए ये है ना तुर्की, ये पूरा तुर्की है, देखिए तुर्की, ये तुर्की अलग कर रहा है ऊपर ब्लैक सी को, नीचे मेडिटेरियन सी को, बीच में आ गया ना ये। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, पश्चिम से पूर्व की ओर, मतलब east to sorry west to east, west to east, इन सागरों का कौन सा क्रम सही है? सबसे पश्चिम में कौन है और सबसे पूरब में कौन होगा, इसमें बताइए। देखिए अगर वर्ल्ड मैप देखा होगा, ज्योग्राफी के लिए एटलस बहुत ज़रूरी है, जिसके पास नहीं है खरीद लीजिए एक ऑक्सफोर्ड की एटलस और प्रैक्टिस कीजिए उसमें पेंसिल से कौन सा देश कहाँ पर है। तो सबसे पहले आना चाहिए इसमें भूमध्य सागर, उससे थोड़ा पूरब की तरफ बढ़ेंगे तो आएगा काला सागर, थोड़ा और बढ़ेंगे तो आएगा कैस्पियन सागर, और उसके बाद आएगा एरल सागर। एरल सागर आपको कहाँ मिलेगा? कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की तरफ ऊपर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब इसमें एरल सागर से शुरू किया, ये तो ये वाला क्रम पूरब से पश्चिम की ओर सही हो जाएगा, बाकी गलत हैं दोनों। तो देखिए ये है यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है पूरा मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर। तो सबसे पहले तो यही हो गया। अब ये पश्चिम है तो इधर की तरफ बढ़ोगे ना पूरब की तरफ, तो ये ऊपर आएगा ब्लैक सी, काला सागर। इसके और आगे जाओगे तो आपको आएगा कैस्पियन सागर, सबसे और आगे चले जाओगे तो एरल सागर आएगा। इसमें दिखा नहीं है पूरा, लेकिन इन दो से ही स्टेटमेंट, ये ये भूमध्य सागर, काला सागर, दो से ही कट जाता है ये तो, बाकी खुद ही गलत हो जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, इनमें से कौन सा देश लाल सागर के साथ सीमा नहीं बनाता है? रेड सी के साथ कौन सीमा नहीं बनाता है? देखिए रेड सी से सीमा बनाने वाले जो देशों का कोड है ना वो सीड है, seed, S double E D seed. कि सीड का क्या मतलब है? सूडान है, इरिट्रिया, इजिप्ट और जिबूती। तो जिबूती है बनाता है, इरिट्रिया बनाता है और इजिप्ट भी बनाता है, सोमालिया नहीं है, एस से सूडान है, सूडान, सोमालिया नहीं है। तो देखिए यह है रेड सी, छोटा सा दिख रहा होगा आपको। अब कौन कौन सटा है इससे? ये इरिट्रिया सटा सटा है और ये जिबूती लगा है, जिबूती को डी से लिखते हैं। और सऊदी अरेबिया है, इजिप्ट है, सूडान है। तो कितने हो गए? एक दो तीन, मतलब इतने हैं। और जो नहीं है इसमें सोमालिया नहीं है, सोमालिया तो अफ्रीका में, यहाँ देखिए तो यहाँ तक ही है बस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इनमें से कौन से देश काले सागर के साथ तटीय सीमा लगाते हैं? काले सागर मतलब ब्लैक सी के साथ, ये इंपॉर्टेंट है। Black Sea, Red Sea, Mediterranean Sea, Caspian Sea, Aral Sea और विक्टोरिया लेक, इनसे सीमा लगाने के लिए बहुत पूछते हैं, सबको याद कर लीजिए, कोई एक पूछ लिया जाता है। तो काले सागर से जो सीमा बनाने वाले देश हैं उसका कोड है, उसकी ट्रिक है, राम नाम बोलोगे तो रशियन क्रेन और ट्रक से जाओगे। राम नाम बोलोगे तो रशियन क्रेन और ट्रक से जाओगे। राम नाम का मतलब है रोमानिया, बोलोगे का मतलब है बुल्गारिया, तो साइलेंट है। राम नाम बोलोगे तो रशियन, रशियन का मतलब है रूस और ट्रक का मतलब है तुर्की और रशियन क्रेन, क्रेन का मतलब है यूक्रेन। यह है देखिए इसका मैप, इसमें बताता हूँ। राम नाम का मतलब है रोमानिया, बोलोगे बुल्गारिया तो Russian, Russia, crane, Ukraine, truck, तुर्की और जाओगे जॉर्जिया। राम नाम बोलोगे तो रशियन क्रेन और ट्रक से जाओगे। तो इस ट्रिक से काफ़ी देश इसमें याद हो जाएंगे, लगभग नब्बे पर, नाइन्टी एट परसेंट, एक आध कोई छूटा होगा। तो राम नाम बोलोगे, राम नाम का मतलब रोमानिया, बोलोगे बुल्गारिया और रशियन रूस, क्रेन यूक्रेन, ट्रक तुर्की, जाओगे जॉर्जिया। तो देखिए ट्वेंटी प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे। ये सेट अच्छे से इंपॉर्टेंट है कुछ ज़्यादा ही प्रश्नों के साथ, क्योंकि इसमें सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा सकता है, तरीका यही है एग्जामिनर की सोच। तो सब्सक्राइब जरूर करना Civil Services Study चैनल को। जितनी भी टेस्ट सीरीज इस चैनल पर चल रही है सबका Playlist में लिंक हर टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। धन्यवाद।